Hello and welcome again each students. I am Hemchand from Navjyoti Global School Paharpani. This is class 7, subject science, chapter 3, fiber to fabric. So dear students, हमने लास्ट क्लास में Fibre to fabric के बारे में स्टडी किया था, जिसमें हमने फाइबर्स के बारे में स्टडी किया एंड जो वूल है, वूल से फाइबर्स जो प्राप्त किया जाता है इसके बारे में स्टडी किया था। प्रोसेसिंग Fibre into वूल ये पढ़ा था, इसके स्टेप जो पढ़े थे हमने। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है life history of silk moth. जो सिल्क मॉथ है इसकी लाइफ हिस्ट्री के बारे में स्टडी करेंगे। अब देखते हैं study. The female silk moth lays eggs from which hatch larvae which are called caterpillars और silk worm. They grow in size and when the caterpillar is ready to enter the next stage of its life history called pupa, it first wipes a net to hold itself. अब क्या कहा, कहा जा रहा है यहाँ पे कि जो मादा रेशम कीट अंडे देती है, जैसे जिसमें लार्वा निकलते हैं जो कैटरपिलर या रेशम कीट कहलाते हैं। ये आकार में वृद्धि करते हैं और जब कैटरपिलर अपने जीवन चक्र की अगली व्यवस्था में प्रवेश करने के लिए तैयार होता है तो यह प्यूपा या कोशित कहलाता है, जो अपने इर्द गिर्द एक जाल बुन लेता है। यह जाल उस अपने स्थान में बने रहने में सहायता करता है। फिर यह अंग्रेजी संख्या 8 के रूप में अपने सिर को एक सिर से दूसरे सिर तक ले जाते हैं। ये पिक्चर्स में आप दिख रहा होगा कि जो मेल कैटरपिलर्स है एंड फीमेल, इसके बारे में आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं सिल्क। अब सिल्क क्या होता है इसके बारे में हम स्टडी करते हैं। Silk, silk fibres are also animals fibres. अब जो सिल्क जिसे हम बोलते हैं रेशम, रेशम के रेशे भी जानतों रेशे होते हैं। Silk worms spin the silk fibres. The rearing of silk worm for obtaining silk is called sericulture. रेशम के कीट रेशम के फाइबरों को बनाते हैं। रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम के कीटों को पालना रेशम कीट पालन, जिसे हम सेरिकल्चर भी कहते हैं। Find out from Your mother aunt grandmother the kind of silk saris they have list the kinds of silk. इसके बाद आपने अपने जो मदर्स हैं एंड ग्रैंड मदर आंट से विभिन्न प्रकार के रेशम तथा रेशमी साड़ियों के बारे में जानकारी प्राप्त कीजिए और विभिन्न प्रकार के जो रेशम हैं उनको सूचीबद्ध कीजिए। Before we discuss the process of obtaining silk, it is necessary to know the interesting life history of the silk moth. इससे पहले कि हम रेशम प्राप्त करने से प्रक्रम पर चर्चा करें, रेशम के कीट के जीवन चक्र के बारे में जानना आवश्यक है। हमने life history of silk moth तो पढ़ लिया। एक हमारे इसमें इम्पोर्टेंट टॉपिक है फ्रॉम कोकून टू सिल्क, जो कोकून से रेशम तक के बारे में हम स्टडी करेंगे। ये क्या होता है। For obtaining silk moths are reared and their cocoons are collected to get silk threads. अब ये क्या होता है, जो रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम कीटों को पाला जाता है और उनके कोकनों को एकत्रित करके रेशम के Fibre प्राप्त किए जाते हैं। अब वो कैसे किए जाते हैं देखिए, रियरिंग सिल्क वॉर्म्स, जो रेशम कीट पालन है, और female silk moth lays hundreds of eggs at a time. कोई मादा रेशम कीट एक बार में सैकड़ों अंडे देती है। The eggs are stored carefully on strips of clothes or paper and sold to silkworm farmers. अंडों को सावधानी से कपड़ों की पट्टियों अथवा कागज़ पर संग्रहित करके रेशम कीट पालकों को बेचा जाता है। The farmers keep eggs under hygienic conditions and under suitable conditions of temperature and humidity. अब इसमें क्या होता है कि जो पालक किसान अंडों को स्वास्थ्यकर स्थितियों या उचित ताप एवं आर्द्रता की अनुकूल स्थितियों में रखते हैं। इसके बाद देखते हैं हम, the eggs are warm to a suitable temperature for the larvae to hatch from eggs. अंडों को उपयुक्त ताप तक गर्म रखा जाता है जिससे अंडों में से लार्वा निकल आए। तब तक किया जाता है जब शहतूत के वृक्षों पर नई पत्तियां आती हैं।
आप समझ रहे होंगे मेरा पॉइंट। फिगर 3.10 में हम देख, वन जीरो में हम देखते हैं। देखिए रियरिंग सिल्क वॉर्म कैकून्स कैसे प्राप्त किए जा रहे हैं, लीफ ऑफ मलबरी, ये आप देख सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं डिस्कवरी ऑफ सिल्क, जो रेशम की खोज है ये कैसे हुई है, इसके बारे में हम स्टडी करते हैं। The exact time of discovery of silk is perhaps unknown. अब रेशम की खोज का यथार्थ संभव समय संभवतः अज्ञात है। यह प्राचीन जो चीनी है इसके बारे में हम स्टडी करते हैं। According to an old Chinese legends the empress Si Lung Chi was asked by the emperor Huang Ti to find the cause of the damaged leaves for mulberry trees growing in their garden. The empress found white worm eating up mulberry leaves. She also noticed that they were spinning shiny cocoons around them. Accidentally, a cocoon dropped into her cup of tea and a tangle of delicate threads separated from the cocoon. Silk industry began to China and was kept a closely guarded secret for hundreds of years. Later on, traders and travelers introduced silk to other countries. The route they travel is still called the Silk Route. अब इसे हम समझते हैं। हम बात कर रहे थे कि जो रेशम की खोज का अर्थात समय संभवतः अज्ञात है। यह प्राचीन चीनी जो किंवदंती के अनुसार, जो किंवदंती नाम है किसी का, इसके अनुसार सम्राट हुआंग टी ने साम्राज्य जो साम्राज्ञी थे वहाँ पे सीलोंग ची ने अपने बगीचे में उगने वाला एक शहतूत के वृक्षों की पत्तियों के क्षतिग्रस्त होने का कारण पता लगाने के लिए कहा था। जो साम्राज्ञी वहाँ पे थे, साम्राज्ञी ने पाया कि सफ़ेद कृमि शहतूत की पत्तियों में खा रहे थे। उन्होंने यह भी देखा कि जो कृमि अपने इर्द गिर्द चमकदार कोकून बुन लेते हैं। संयोग से कोकून उनकी चाय के प्याले में गिर गया और कोकून में से नाजुक धागों का जो गुच्छा था वो पृथक हो गया।
इस प्रकार रेशम उद्योग जैसे चीन में आरंभ हुआ और सैकड़ों वर्ष तक इसे कड़ी पहरेदारी में गुप्त रखा गया। बाद में यात्रियों और व्यापारियों ने रेशम को अन्य देशों में प्रचलित किया, जिसे मार्ग से, जो जिस मार्ग था, वहाँ से उन्होंने यात्रा की थी। उसे आज भी सिल्क रूट कहते हैं। अब समझ में आ चुका है कि आपके कि जो सिल्क रूट होता है वो क्या होता है। सो स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक यहीं तक रहेगा। ये चैप्टर भी हमारा फिनिश हो चुका है। इससे रिलेटिव क्वेश्चंस एंड जो भी आंसर्स हैं वो हम नेक्स्ट क्लास में स्टडी करेंगे। थैंक्स।